तो जैसे कि आप जानते ही होंगे, कल यानी दो जून को उड़ीसा में ट्रेन हादसा हुई है, जो कि काफ़ी दर्दनाक हादसा है। आखिर इस ट्रेन हादसे का जिम्मेदार कौन है और ये किसके लापरवाही के कारण यह घटना हुई है? दोस्तों बता दें कि कोरामंडल एक्सप्रेस शाम को साढ़े छः बजे पर बारह सौ सत्तावन यात्रियों को लेकर जा रही थी। जब वह मेन लाइन की जगह बगल में लुक लाइन में जाती है और वहां खड़ी एक मालगाड़ी से भिड़ जाती है। ठीक इसके 10 मिनट बाद कोलकाता से हावड़ा एक्सप्रेस सामने से आती है और उसमें एक हज़ार उनतालीस यात्री सवार होते हैं, जो कि पिछली वाली ट्रेन के हिस्से के डब्बों से टकरा जाती है। 10 मिनट के अंदर ये दो हादसे हो जाते हैं, जबकि तीन ट्रेनें आपस में टकरा जाती है, जिसमें बताया जाता है कि कुल 28 डिब्बे पलटे हुए हैं, जिसमें से अभी के आंकड़े सामने आए हैं कि दो सौ अट्ठासी यात्रियों की मौत हो चुकी है और लगभग 1000 यात्री अभी तक घायल है, जिनको नज़दीकी अस्पतालों में एडमिट कराया गया है। इस घटना को सुनने के बाद उड़ीसा के मुख्यमंत्री मौके पर पहुंचे और वहां से यात्रियों को निकालने के कार्य को जल्द से जल्द बात कही। जहां तक हादसा हुई है वहां का तुरंत रेस्क्यू टीम पहुंचकर ऑपरेशन जारी कर दिया है। वहां पर एयरफोर्स के टीम, एयरफोर्स के डॉक्टर होते हैं, जो कि बहुत सख्त होते हैं। यह घटना के तुरंत बाद एयरफोर्स को वहां उतारा गया है। आज मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मौके पर पहुंचकर जायजा लिया है और जितने भी घायल यात्री हैं उनको अस्पताल जाकर हाल चाल जाना और ज़रूरत के सामान जल्द से जल्द पहुंचाने का निर्णय दिया। यह घटना बहुत से परिवारों को दुखी भरे दिन है, क्योंकि यह दुर्घटना सिग्नल के चलते घटी है, जिसमें रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णव ने दुख जताते हुए इस घटना को कार्यवाही करने का आदेश दिया है। आज तक जितने भी ट्रेन दुर्घटना हुई है उसमें रेलवे मंत्री ने अपना इस्तीफा दे दिया है। क्या अश्विनी वैष्णव इस्तीफा देंगे? इसमें पहले बिहार के रेल मंत्री नीतीश कुमार भी इस्तीफा दे चुके हैं। यात्रियों को जिस अस्पताल में भर्ती कराया गया है उस अस्पताल के बाहर हजारों की संख्या में लोग पहुंच रहे हैं। आखिर ये लोग हैं कौन? क्या ये देखने पहुंच रहे? जी बिल्कुल नहीं, वे लोग कोई और लोग नहीं बल्कि ब्लड डोनेट करने वाले लोग हैं, जो कि जिस घायल यात्रियों की ब्लड की ज़रूरत तुरंत है उसको तुरंत ब्लड दिया जा सके और उनकी जानें बच चुकी है। जितने भी जानें जा चुकी है उनको लाया नहीं जाता, लेकिन जो जान बची है उनको ब्लड दे के उनकी जान बचाया जा सके। यह खबर सुनकर लगता है कि मानवता अभी भी जिंदा है।